नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study with Mayank 2.0 में स्वागत है और उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और सब कुछ पढ़ाई लिखाई ठीक ठाक चल रहा होगा। और दोस्तों, आज हम इस सेशन में एक ऐसा टॉपिक लेकर के आए हैं जहां से सभी एग्जामों में सवाल अक्सर यहां से पूछे जाते हैं और ये जो टॉपिक है वो है सार्क संगठन। और ये सार्क संगठन के बारे में हम पूरा गहराई से जानेंगे ताकि अगर यहाँ से एक सवाल पूछा जाए तो हमारा यहाँ से सवाल ना छूटे, इसी में से मिल जाए। तो दोस्तों आइए हम अपना वीडियो, हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं। तो देखो दोस्तों, देखिए दोस्तों ऊपर क्या लिखा गया है, लिखा गया है सार्क यानी दक्षेस या सार्क के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो देखिए लिखा गया है शार्क। अब इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, यह South Asian Association for Regional Cooperation, यानी ये सार्क का फुल फॉर्म है। कभी-कभी ये सार्क का फुल फॉर्म भी पूछ लेता है हमसे, इसका फुल फॉर्म क्या होगा सार्क का। तो सार्क का फुल फॉर्म यहाँ देखिए लिखा गया है the South the South Asian Association for Regional Cooperation, ये है सार्क का फुल फॉर्म। अब इसको अगर हम हिंदी में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, ये हो जाएगा हिंदी में। कभी-कभी हिंदी भी दे देता है। अब इसी को साठ क्या कहा गया, दा से दक्षिण एशियाई, छः से क्षेत्रीय, सा से सहयोग संगठन, यानी दक्षेस भी इसको हम साठ में कहते हैं, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसी को हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं इस तरह से, और इसी का इंग्लिश में साठ क्या कहते हैं, सार्क कहते हैं। ऐसे भी सार्क लिखा जाता है, ऐसे ही हम लोग लिखते हैं। तो ये एक संगठन है। अब देखिए ये संगठन बनाया क्यों गया, कौन बनाया, किसके दिमाग में विचार आया, कहाँ बैठक हुई, किस लिए इसका निर्माण किया गया, ये चीज़ देखते हैं। देखिए लिखा गया विचार सबसे पहले किसके किसके दिमाग में आया, तो देखिए एक स्वर्गीय हैं, अब तो ये नहीं रहे, जियाउर रहमान। ये जियाउर रहमान क्या थे, पूर्व राष्ट्रपति थे, बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति थे। तो इनके दिमाग में विचार आया कि क्यों ना, विचार कब आया था भाई, तो इनके दिमाग में विचार आया था वही उन्नीस सौ अस्सी के आसपास, 1980 के आसपास, 1900 बल्कि पूरी डेट 1977 है, 1977 के आसपास इनके दिमाग में ये विचार आया कि क्यों ना एक ऐसा संगठन बनाया जाए जिसमें जो दक्षिण एशियाई देश है, जैसे भारत, नेपाल, पाकिस्तान, भूटान, बांग्लादेश, ये सारे देश हैं, इन सब का एक संगठन बनाया जाए और वो संगठन इसलिए बनाया जाए ताकि जनता का कल्याण हो सके, ताकि जनता का कल्याण हो सके, सांस्कृतिक विकास हो सके, सामाजिक प्रगति हो सके और हम लोग आपस में मिल करके भाई भाई की तरह रहें और अपने देश का अपना विकास करें, आतंकवाद के साथ लड़ें। इनके दिमाग में ये विचार आया कि ऐसा कुछ किया जाए। किसके दिमाग में, तो ये जो थे जियाउर रहमान, जो पूर्व राष्ट्रपति थे, अब तो भाई पूर्व राष्ट्रपति ही हैं बांग्लादेश के, जिन्होंने जो स्वर्गीय भाई अब नहीं रहे हैं। तो देखिए इनके दिमाग में ऐसा विचार आया तो फिर, फिर आगे क्या हुआ, उन्नीस सौ इक्यासी में पहली बार कोलंबो में विदेश सचिवों की बैठक हुई। विदेश सचिव कौन थे, जितने देश इसमें हैं, वैसे तो अब तो आठ देश हैं, लेकिन पहले सात ही देश थे। तो सातों देशों के जो विदेश सचिव थे, विदेश सचिव मिल करके कोलंबो में बैठक करते हैं। एक कोलंबो कहाँ है? तो कोलंबो क्या है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कोलंबो है। तो कोलंबो में पहली बैठक होती है इन लोगों की, तो वो सफल होती है कि चलिए भाई ठीक है, ऐसा कुछ हम लोग करेंगे ताकि सामाजिक विकास हमारा हो सके। फिर आगे आ जाता उन्नीस सौ इक्यासी में, फिर उन्नीस सौ इक्यासी में तिरासी है, फिर उन्नीस सौ तिरासी में दिल्ली में विदेश मंत्रियों की बैठक होती है। और विदेश मंत्री कौन रहे? तो वही सात देश। सात देश कौन कौन से वही आपको ट्रिक से आगे बता रहे हैं, ठीक है। जैसे नेपाल हो गया, भूटान हो गया, भारत हो गया, पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान तो बाद में जुड़ा हुआ है। ऐसे ऐसे सात देश थे, मालदीव हो गया। तो सातों देश क्या करते हैं मिल करके विदेश मंत्री दिल्ली में बैठ करके बैठक करते हैं उन्नीस सौ तिरासी में कि हाँ भाई ये सही है कि हम लोगों को ऐसी कोई ना कोई संगठन बनाना चाहिए, लड़ने के लिए, आतंकवाद से लड़ने के लिए, विकास करने के लिए बनाना चाहिए। तो ये संगठन फिर बनाया गया। अब संगठन बना कैसे आगे, संगठन का निर्माण कैसे हुआ, पहली बैठक कहाँ हुई, ये सारी चीज़ हम आगे जानते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम आपको आगे बताते हैं। तो दोस्तों आइए अब आगे देखते हैं। देखिए हमने क्या पढ़ा कि दक्षेस की स्थापना का विचार जियाउर रहमान जी ने दिया, बांग्लादेश के जो पूर्व राष्ट्रपति थे। फिर दिल्ली में बैठक हुई, फिर हाँ ये हुआ कि भैया हाँ अब इसकी स्थापना की जाएगी। अब उसकी स्थापना हुई कब, देखिए यहाँ देखिए लिखा गया है कुल देशों की संख्या कितनी है, आठ है। पहले कितने थे, सात थे। किसे जोड़ा गया, अफगानिस्तान को। अब हो गए आठ। तो ये जो आठों देश हैं उनके नाम क्या क्या हैं, तो ये अपनी एक ट्रिक है, बहुत ही फन्नी ट्रिक है भाई। तो बलमा आपने भुट्टा खाया, ये एक ट्रिक है, इस पर भी आगे चर्चा कर रहे हैं, लेकिन और जान लीजिए उसके बारे में। देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी, 8 दिसंबर 1985 को दक्षेस की या सार्क संगठन की स्थापना हुई थी। जब इस, इसकी स्थापना हुई थी तो इसकी बैठक कहाँ हुई थी पहली, ढाका में। ढाका कहाँ है, तो ढाका है बांग्लादेश की राजधानी है। इसके प्रथम महासचिव कौन थे, तो बांग्लादेश के ही थे प्रथम महासचिव अब्दुल एहसान थे। जो बांग्लादेश के थे इनको प्रथम महासचिव बनाया गया था। आगे सुनिए, स्थापना 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को ढाका में हुई थी, जो प्रथम महासचिव थे अब्दुल एहसान। अब ये महासचिव जो होते हैं इनका कार्यकाल कितना होता है, तो जो महासचिव होते हैं इनका कार्यकाल होता है तीन वर्ष। यानी जो महासचिव बनाए जाएंगे तीन वर्ष के लिए बनाए जाते हैं, फिर तीन वर्षों के बाद जो है किसी दूसरे को नियुक्त किया जाता है। अब किसे नियुक्त किया जाता है, वर्णमाला के हिसाब से। जैसे सबसे पहले अब मौके पर अफगानिस्तान इसमें जुड़ा हुआ है, सबसे पहले अफगानिस्तान से किसी एक व्यक्ति को बनाया जाएगा, ए हो गया। ए के बाद कौन अक्षर आता है, बी आता है। तो ए के बाद जब बी आता है तो बी से क्या हो जाएगा, बांग्लादेश या भूटान हो जाएगा। ऐसे ऐसे करके क्रमशः एक एक देशों के वर्णमाला क्रम के हिसाब से यहाँ का महासचिव बनाया जाता है। तो पहले कौन थे, अब्दुल एहसान जी थे। कहाँ के थे, बांग्लादेश के थे। जब पहली बैठक हुई थी तो अध्यक्षता या फिर कहीं महासचिव यही थे। तीन वर्षों के लिए बनाया जाता है। बनाता कौन है, तो जो सदस्य देश है इनकी मंत्रिपरिषद ही मिल करके महासचिव का चुनाव करती है कि हाँ भैया इस देश के इनको अब की बार बनाया जाएगा, ठीक है। तो आगे देखिए अल्फाबेट से इनका चुनाव होता है। आगे देखिए इसका मुख्यालय कहाँ बनाया गया भाई, जब इसकी स्थापना हो गई, महासचिव हो गए, बैठक हो गई, तब सोचा जाए कि भाई इसका एक कोई मुख्यालय बनाया जाए जिसको सचिवालय कह सकते हैं, सचिवालय बनाया जाए जहां से सारा लेखा जोखा लिखने पढ़ने काम हिसाब किताब वहीं से होगा। तो कहाँ बनाया गया? तो देखिए मुख्यालय इसका बनाया गया काठमांडू यानी नेपाल में बनाया गया। जब इनकी पहली, जब सार्क संगठन की पहली बैठक हुई थी तो वहां पे याद करने के लिए ढाका कहते हैं, ढाक यानी ढाक के तीन पात सुने होंगे। तो क्या किया गया था, लोगों को बैठा करके जो सातों देश थे सबको बिठा करके ढाक के पत्ते पर जो है लोगों को भोजन कराया गया था। ढाक के पत्ते पर बैठा के भोजन कराया गया था किसको, सार्क संगठन में। और वहां क्या दिखाया गया था, सार्क मछली, एक तालाब था, सार्क मछली उसमें थी, लोगों को सार्क मछली दिखाया गया था और ढाक के पत्ते पर खाना खिलाया गया था। तो ढाका में पहली बैठक हुई थी किसकी, सार्क संगठन की बैठक हुई थी। अब देखिए इसका मुख्यालय कहाँ बनाया गया, तो इसका मुख्यालय कहाँ बनाया गया, काठमांडू में बनाया गया। काठमांडू कहाँ है, नेपाल में है। ऐसा क्यों किया गया, काठ की लकड़ी आप लोग सुने होंगे, सार्क जो मछली होती है, कहीं भैया अगर हम, अगर हम लोग कहीं और बनाएंगे, अगर काठ की लकड़ी रहेगी तो मछली जल्दी उसको खा नहीं पाएगी, छेद नहीं कर पाएगी, इसलिए काठमांडू में बनाया गया। तो इसका मुख्यालय कहाँ बनाया गया, काठमांडू में बनाया गया। और काठमांडू है कहाँ, नेपाल में है। कब बनाया गया इसका मुख्यालय, तो 16 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को इसका मुख्यालय बनाया गया। कौन इसके उद्घाटनकर्ता कौन थे, तो वहीं के नेपाल के ही राजा थे। ये राजा कहाँ के थे, नेपाल के ही राजा थे। नाम क्या था, राजा वीरेंद्र वीर विक्रम शाह जी थे। इन्होंने ही इस, अ, काठमांडू ये जो मुख्यालय बनाया गया था इसका उद्घाटन राजा वीरेंद्र वीर विक्रम शाह जी ने इसका उद्घाटन किया था। अब उद्घाटन उद्घाटन इसका हो गया, संगठन बन गया। अब ये संगठन है क्या, आगे क्या हुआ, यह एक आर्थिक एवं राजनीतिक संगठन, यानी ये आर्थिक रूप से भी मदद करेगा, राजनीतिक रूप से ये एक दूसरे देश की मदद करते रहेंगे। और क्या क्या इनका काम है, आतंकवाद को खत्म करना, जनता कल्याण करना, नहीं लोगों का कल्याण ज्यादा से ज्यादा हो सके, इसका मुख्य उद्देश्य है। सामाजिक प्रगति, समाज के लोगों की प्रगति हो सके और सांस्कृतिक विकास लोगों का हो सके, इसके लिए इस संगठन को बनाया गया है। आगे प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो प्रथम शिखर सम्मेलन ढाका में हुआ था, आप लोग यहाँ बताया गया उन्नीस सौ पचासी में, जिसके कौन थे, अब्दुल एहसान जी थे। ये शिखर सम्मेलन कब तक होता है, लगभग 18 महीने, लगभग 18 महीने में एक शिखर सम्मेलन इसका हो जाता है। आगे देखिए ये अठारहवां, भाई ये करंट का नीचे आपसे पूछा सकता है, अठारहवां शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो नेपाल में हुआ था। उन्नीसवां कहाँ हुआ था, पाकिस्तान में होने वाला था उन्नीसवां, कब, 2019 में। उन्नीसवां पाकिस्तान में होने वाला था, ये नेपाल वाला हुआ 2014 में, ठीक है। तो उन्नीसवां कब हुआ था, 2019 में होने वाला था पाकिस्तान में, लेकिन उसे क्या कर दिया गया, रद्द कर दिया। क्यों, आपको पता पुलवामा अटैक हुआ था। इन सब कारणों से पाकिस्तान भारत के रिश्ते अच्छे नहीं रहते हैं, इस कारण से कहा गया कि भैया हम लोग वहां इस संगठन की बैठक नहीं करेंगे। इसलिए जो है इस संगठन या फिर कहिए जो शिखर सम्मेलन होने वाला था उसको क्या कर दिया गया, रद्द कर दिया गया। पाकिस्तान में ये इस शिखर सम्मेलन की बैठक नहीं हुई। अब देखिए वर्तमान महासचिव कौन है? वर्तमान महासचिव कौन है? एसला रूबान बेराकुन जी है। ये कौन है? ये श्रीलंका के हैं, ठीक है। ये कौन है? एसला रूबान वेराकुन जी, जी कौन है? ये कहाँ के? श्रीलंका के हैं। इनको 1 मार्च 2020 से बनाया गया है और ये है कौन थे? ये चौदहवें हैं, यानी चौदहवें कौन है मौके पे जो 1 मार्च 2020 से, तो वर्तमान महासचिव एसला रूबान वेराकुन जी है। इनका कार्यकाल कितना होगा आपको पता है? इनका कार्यकाल 3 वर्ष होगा। तो दोस्तों इतने का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अभी और बचा हुआ है भारत के संबंध में, बाकी ट्रिक अपनी है ही है। दोस्तों आइए आगे देखते हैं। देखिए इतने सारे मैटर लिखे गए हैं, एक वीडियो में आपको कहीं नहीं मिलेंगे और यहाँ से सवाल आपसे पूछे जाएंगे, कहीं से भी सवाल पूछेगा, इससे बाहर नहीं जाएगा सार्क संगठन से। आप पूरा वीडियो देखिए और याद करके जाइएगा, यहाँ सवाल अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए आगे अभी कितना बचा हुआ है, आगे देख लेते हैं। देखिए आगे स्टडी ये दक्षेस और सार्क के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। तो ये ट्रिक क्या है, ट्रिक लिखा ही आप लोग पढ़ ही रहे हैं। देखिए आगे अगर पूछा जाए किसमें कुल मुद्राएं कितनी शामिल हैं दक्षेस में, तो कुल 8 मुद्राएं, 8 प्रकार की जो आठों देश इसमें शामिल है वहां की मुद्रा यहाँ मान्य है। अगर कहा जाए कि यहाँ ये जो सार्क संगठन है किस भाषा में काम करता है, इसके जो सचिवालय है वहां पे किस भाषा में काम होता है, तो कौन सी भाषा है? इंग्लिश है। और सार्क दिवस अभी हाल ही में, सार्क दिवस हाल ही में क्या हर वर्ष सा, सार्क दिवस मनाया जाता है। कै तारीख को? 8 दिसंबर को सार्क दिवस मनाया जाता है या दक्षेस दिवस मनाया जाता है। आपसे ये सवाल दिवस में पूछा जा सकता है कि सार्क दिवस कब मनाया जाता है, तो 8 दिसंबर को इसकी स्थापना भी हुई थी। आगे इसमें देखिए प्रेक्षक देशों की संख्या 9 है। प्रेक्षक देश क्या है? देख जैसे अमेरिका, चीन और बहुत सारे देश हैं, 9 देश। आपसे पूछना जाएगा 9 देश कौन कौन से हैं, तो जो 9 देश हैं वो 9 देश इस संगठन की प्रेक्षक करते हैं या फिर कहिए देखभाल करते हैं कि भैया ये लोग सही तरीके से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं और जिस उद्देश्य के लिए बनाया गया है काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसलिए कुल 9 प्रेक्षक देश इसमें है या फिर कहिए पर्यवेक्षक देश। आगे देखिए लिखा गया सार्क सांस्कृतिक विरासत वर्ष। अगर पूछा जाए सार्क सांस्कृतिक विरासत वर्ष कब घोषित किया गया, किस वर्ष को, तो 16 को। सा से 16, सा से सार्क, सा से सांस्कृतिक, यानी 16 को सार्क सांस्कृतिक विरासत वर्ष या वर्ष घोषित किया गया 2016 को। आगे देखिए दुनिया का लगभग 3% क्षेत्र पर दक्षेस शामिल है, लगभग दुनिया के 3% क्षेत्र पर दक्षेस शामिल है और लगभग 21% जनसंख्या इस दक्षेस में शामिल है। जो दक्षेस अपना दुनिया का 3% क्षेत्र पर है और 21% जनसंख्या इस पे शामिल है। देखिए इंपॉर्टेंट लिखा गया है अड्डू, ये स्थान है कहाँ अड्डू, हो सकता है यही पूछ ले। तो जो अड्डू स्थान है मालदीव का एक स्थान है जहां पे 2011 में, 2011 में सार्क शिखर सम्मेलन हुआ था यहाँ पे।
अड्डू में। आगे देखिए, भारत की हिस्सेदारी कितनी है इसमें? तो भारत की हिस्सेदारी लगभग 70 परसेंट है। किस मामले में? तो जनसंख्या के मामले में और अर्थव्यवस्था के मामले में भारत की कितनी हिस्सेदारी है? भारत की कितनी हिस्सेदारी सार्क संगठन में है? तो लगभग 70 परसेंट हिस्सेदारी भारत की सार्क संगठन में है। किस मामले में? जनसंख्या के मामले में और अर्थव्यवस्था दोनों मामले में। कौन कौन से भारत के महासचिव के पद पर रह चुके हैं? कौन कौन दो लोग रह चुके हैं? तो देखिए, दो लोग रह चुके हैं। एक रह चुके हैं कांत किशोर भार्गव जी और एक रह चुके हैं शीलकांत शर्मा जी। जो कांत किशोर भार्गव जी थे वो उन्नीस सौ नवासी में बने थे, यानी उन्नीस सौ नवासी में बने थे और ये सेकंड थे। सेकंड का मतलब दूसरे महासचिव थे, लेकिन भारत के प्रथम थे। कब बने थे? उन्नीस सौ नवासी में भारत के प्रथम थे, लेकिन सार्क शिखर शिखर सम्मेलन के अभी सार्क संगठन के दूसरे थे। जो शीलकांत शर्मा जी हैं वो कब बने थे? तो शीलकांत शर्मा जी 2008 में महासचिव के पद पर रह चुके हैं। दो लोग अभी तक भारत के रह चुके हैं। भारत में अभी तक कितनी बार इसकी बैठकें हो चुकी है सार्क संगठन की? तो अभी तक तीन बार बैठकें हो चुकी हैं। कब कब? उन्नीस सौ छियासी में हुआ था, जो दूसरी बैठक थी, कहाँ हुई थी? बेंगलुरु में बैठक हुई थी। उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी थे। हो सकता है यही पूछ ले। आगे देखिए, आठवां शिखर सम्मेलन कब हुआ था इसका? उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, दिल्ली में हुआ था। और इस समय प्रधानमंत्री कौन थे? जब दिल्ली में हुआ था तो इस समय प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव जी थे उन्नीस सौ पंचानवे में। आगे देखिए, चौदहवां जब 2007 में हुआ था तो कहाँ हुआ था भारत में? जो तीसरा हुआ था भारत में वो दिल्ली में हुआ था। और उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? मनमोहन जी थे। ठीक है, तो ये सवाल, ये दोनों लाइन का सवाल आप याद रखिएगा। दो लोग रह चुके हैं, कांत किशोर भार्गव जी, शीलकांत शर्मा जी। और अभी तक कितनी बार इसकी भारत में बैठकें हो चुकी हैं? एक बार बेंगलुरु में, एक बार दिल्ली में, ए, हाँ एक बार बेंगलुरु में, एक बार दिल्ली में और फिर दिल्ली में हुई है। कौन प्रधानमंत्री थे? राजीव गांधी थे, पीवी नरसिम्हा राव थे, मनमोहन सिंह जी थे। आगे देखिए, करंट का सवाल है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। लिखा गया साफ्टा। ये साफ्टा क्या है? तो साफ्टा मुक्त व्यापार से संबंधित है और इसको सार्क संगठन वालों ने लागू किया था। कब इस पे चर्चा हुई थी? 2006 में हुई थी। ये साफ्टा है क्या? इसका फुल फॉर्म क्या है? South Asian, South Asian Free Trade Agreement है, यानी इसको कहते हैं मुक्त व्यापार कहते हैं। यानी जितने देश इस सार्क संगठन में शामिल हैं वो एक दूसरे के यहाँ मुक्त व्यापार करेंगे, उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा या कम से कम लगाया जाएगा। ऐसी योजना लाई गई थी जिसको कहा गया है मुक्त व्यापार कहा गया है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप लोग समझ पा रहे हो सही से, और यहाँ से एग्जाम में सवाल पूछा भी जाएगा और इंपॉर्टेंट भी है और हम कोई सवाल छोड़ भी नहीं रहे हैं, तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम आगे बताते हैं कौन कौन से देश शामिल है ट्रिक के माध्यम से।
तो दोस्तों आइए आगे देखते हैं, आज की अपनी ट्रिक है, बहुत ही शानदार ज़बरदस्त ट्रिक है। अगर पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि लोग इसका लाभ उठा सकें और सवाल यहीं से पूछा जाएगा और बहुत ही गहराई से पढ़ाया गया है। ठीक है दोस्तों, आइए अपना ट्रिक देखते हैं। तो देखिए लिखा क्या गया है, एक भारतीय नारी थी। देखिए भारत में क्या है, आप लोग अन्यथा मतलब भारत में क्या है, अन्य देशों में क्या है। देखिए यहाँ पे एक शब्द लिखा गया है, ये लिखा गया बलमा। ये देखिए यहाँ के लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो भारत के लोग भारतीय नारी कह सकते हैं। तो देखिए क्या कहा गया, एक पत्नी थी और एक पति थे और दोनों लोग क्या आपस में बातचीत कर रहे थे। तो उसने पत्नी ने क्या किया था, पत्नी ने भुट्टा पकाया था। भुट्टा मतलब जानते होंगे गाँव में जोनरी या फिर कहिए हम लोग जो भी कुछ कहते हैं भाई अपने गाँव भुट्टा, आप लोग बाजार में खाए होंगे, अगर गाँव में नहीं होंगे अब शहर में है तो भी आप भुट्टा खाए होंगे। तो क्या होता है कि पत्नी जो भुट्टा पकाई थी और बच्चों बच्चों सहित पति को सबको भिजवा दिया, आप खा लीजिए। तो एक दो बचा के रख लिया। तो जो पति थे उनके, उन्होंने बच्चों को सब खिला दिया। तो पत्नी सोची पता नहीं खाए हैं कि नहीं खाए हैं, भाई हम दोनों खा ले कि ना खा लें, पूछ ले उनसे कि आप खाए हैं कि नहीं खाए हैं, तो एक उनको दे दे, एक हम खा लें, नहीं तो हम दोनों खा लें। तो उन्होंने वहीं पे क्या कहा कि बलमा आपने भुट्टा खाया, यानी आपने भुट्टा खाया कि नहीं खाया है। तो वहीं पे अपनी क्या बन गई, एक ट्रिक बन गई। और क्या हुआ, सार्क संगठन की ये क्या है, ट्रिक है। सार्क संगठन में क्या हुआ था कि जो इसमें जो आठों सदस्य देश हैं उनका नाम इसी में छुपा हुआ है, दक्षेस के। तो देखिए बा से क्या हो गया, बा से हो गया बांग्लादेश, ला से हो गया लंका यानी श्रीलंका, मा से हो गया मालदीव, आ से हो गया अफगानिस्तान, पा से हो गया पाकिस्तान, ने से हो गया नेपाल, भुट्टा से हो गया भूटान। और ऐसा भारत में होगा तो भारतीय नारी यानी इसमें भारत भी शामिल है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ देश इसमें हो गए हैं, यही आठों देश शामिल है। और हमसे एग्जाम में यही पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन सा देश ऐसा है जो सार्क संगठन से संबंधित या सार्क संगठन में शामिल नहीं है, हमसे सवाल ऐसे ही पूछा जाता है। तो दोस्तों ये आठों नाम याद रखिएगा, यहीं से सवाल पूछा जाएगा। एक सवाल और देखिए, अफगानिस्तान यानी अंत में अगर पूछा जाए कि सबसे अंत में कौन देश इसके साथ जुड़ा था इस संगठन में, तो सबसे अंत में अफगानिस्तान जुड़ा था। भारत कब जुड़ा था, अगर बात की जाए भारत कब जुड़ा था, तो भारत ऐसा नहीं है, भारत तो पहले से ही जुड़ा था, बल्कि भारत जो है संस्थापक सदस्य है, यानी जब यह संगठन बनाया गया था तभी से भारत जुड़ा हुआ है, यानी भारत संस्थापक सदस्य है। ठीक है, यानी जब किसी चीज़ की स्थापना होती है तो जो देश स्थापना के समय ही शामिल होता है तो हम उसे क्या कहते हैं, उसे हम संस्थापक सदस्य देश कहते हैं। तो ये क्या संस्थापक सदस्य देश अपना भारत है। आगे देखिए आठवां देश कौन सा था, आठवां देश है अफगानिस्तान है। और ये कब शामिल हुआ था, तो 3 अप्रैल 2007 में अफगानिस्तान को सार्क संगठन में शामिल किया गया था। और शामिल कौन करवाया था, देखिए 13 नवंबर 2005 को भारत ने ही इसको इसमें शामिल करवाया था, लेकिन सदस्यता इसने ग्रहण कब की थी? तो 3 अप्रैल 2007 को ये ये सार्क संगठन का सदस्य बना। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लग रहा हो लाइक करिए और लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए ताकि लोग भी इसका लाभ ले सकें। ओके दोस्तों, जय हिंद।